तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं flying beast and Ritu Rathee के बारे में। तो flying beast and Ritu Rathee के DIVORCE से रिलेटेड बहुत ज्यादा रूमर्स फैल रहे हैं। जहां गाइस ये शॉकिंग रूमर स्टार्ट हुआ bhajan marg के चैनल में जब एक वीडियो अपलोड हुआ जहां पर एक लेडी आई थी प्रेमानंद जी महाराज के पास अपने प्रॉब्लम को लेकर and she looks like Ritu Rathee. And जब वो सवाल पूछ रही थी तब उनका आवाज ritu rathee जैसा ही लग रहा था। एंड बेसिकली उनका सवाल ये था, पति से छल कपट और अपमान के कारण दूर हो गई हूँ, क्या मुझे बच्चों के हक के लिए लड़ना चाहिए? एंड वो बता रही थी कि कैसे उनकी दो बेटियां हैं, she has a good job and वो अपने बेटियों को संभाल भी सकती है। तो ये चीज सुनकर लोगों को इंस्टेंटली लगने लगा कि शायद से ये ritu rathee है एंड बहुत सारे लोग flying beast के चैनल में जाकर ऐसे कमेंट्स करने लगे कि एग्जैक्टली क्या हुआ है, हमें क्लैरिफिकेशन दो, क्या चल रहा है आप लोगों के बीच में, कुछ खराब है सही है बताओ please. Not only the YouTube channel, उनके इंस्टाग्राम अकाउंट में भी बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आ रहे हैं जैसा कि आप देख सकते हो। बट यस, कुछ लोग ये भी बोल रहे हैं कि शायद से ऐसा कुछ ना हुआ हो, क्योंकि flying beast जो कि अभी अपने फैमिली के साथ ट्रिप में गए जहां पर ritu rathee नहीं आई है, उसका रील जब वो अपलोड किए थे तो वो कैप्शन में लिखे थे, after a long time spend some quality time with family, missing our member Ritu Rathee. Now guys I think इस सिचुएशन को लेकर अभी हम लोग कुछ भी अज्यूम नहीं कर सकते हैं जब तक उन लोग की तरफ से स्टेटमेंट ना आ जाए। And yes, as I was editing this video, Flying Beast अपने तरफ से एक स्टेटमेंट रिलीज कर दिया ऑन this matter. वो अपने इंस्टाग्राम में एक फोटो पोस्ट किए जिसमें कि लिखा हुआ है जोई जोई प्यारो करे सोई मोहे भावे। एंड कैप्शन में वो बोले कि मैं अपने बच्चों एंड बच्चों की माँ के लिए चुप रहूंगा। I am ready to live with all the negativity and hate for my entire life, but please कोई भी तरीके का पब्लिक एक्सप्लेनेशन एक्सपेक्ट मत करना। प्लीज चीजों को अज्यूम करना बंद करो। मेन को विलेंस बहुत जल्दी बनाया जाता है। हम लोग रोते नहीं हैं, कम बात करते हैं, कम एक्सप्रेस करते हैं and some of us are hard wired like that. And social media एक ऐसी जगह नहीं है जहां पर फैमिली मैटर्स डिस्कस करना चाहिए एंड इसीलिए I have nothing to say. Hopefully जल्द ही सब कुछ सॉर्ट हो जाए। मेरे पूर्व जन्म के और इस जन्म के बहुत पाप एकत्रित होंगे। ये भगवान की कृपा ही है कि इसी जन्म में वो मेरे सारे प्रबंध नष्ट कर रहे हैं। पीएस ऑनेस्टली मेरे को कुछ भी पोस्ट करने का बिल्कुल भी मन नहीं है अभी, बट मेरे कुछ कुछ ब्रांड कमिटमेंट्स हैं एंड मेरा ये काम है, इसीलिए मैं पुराने कंटेंट को पोस्ट करने वाला हूं अभी। I can't let others suffer due to my personal issues, so please excuse me for that. और इसके बाद यही सेम पोस्ट को ritu rathee भी अपने इंस्टाग्राम स्टोरी में रीशेयर की। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं bhuvan bam के बारे में। तो bhuvan bam इस चीज को लेकर काफी ज्यादा EMOTIONAL हो गए एंड यूट्यूबर्स भी अपने तरफ से रिएक्शन दिए। यस गाइस, अभी तक तो शायद से आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि bhuvan bam का taaza khabar season 2 रिलीज हो गया है डिज्नी प्लस हॉटस्टार में। एंड भाई जब ये रिलीज होने वाला था उससे एक दिन पहले bhuvan bam अपने फैंस को thank you and request करते हुए एक वीडियो डाले थे जहां पर वो बोले थे कि सीजन 1 में आप लोग ने बहुत ज्यादा सपोर्ट किया था, ऐसे ही सीजन 2 में भी सपोर्ट करते रहना जैसे कि आप लोग करते हुए आए हो। एंड जब फिर ये रिलीज हो गया तब वो अपने इंस्टाग्राम में एक पोस्ट डाले विद the caption रोना आ रहा है और क्या बोलूं, taaza khabar season 2 is yours now. जिस पर रिएक्ट करते हुए आशीष चंचलानी लिखे अभी 2-3 दिन अच्छे से सोना, आराम कर, पूरी पूरी रात जग के स्ट्रेस लेता है। फिर ट्रिगर्ड इंसान भी कमेंट किए माय गोट एंड अपने इंस्टाग्राम स्टोरी में लिखे Bhuvan Bam always setting benchmark for us all. जल्दी से बिंज वॉच कर लो taaza khabar season 2 Disney plus Hotstar पे। एंड भाई पर्सनली मैं भी इसके प्रीमियर में गया था, मैंने फोटो पोस्ट करके आप लोगों को दिखाया हुआ है। एंड भाई मेरा एक्सपीरियंस तो बहुत अच्छा था। ऑफ कोर्स दो एपिसोड्स वहां पर मैंने देखे, मेरे को वो तो अच्छा लगा ही, बट जैसे ही मैं bhuvan bam से भी मिलने गया था वो इंस्टेंटली मेरे को रिकॉग्नाइज कर लिए थे। वो पूछ रहे थे कैसे हो, शो कैसा लगा, रिव्यू दो, एंड बहुत अच्छे से बात कर रहे थे, मेरे को तो बहुत अच्छा लगा। एंड या ऑफ कोर्स मैं वहां पर अपने फेलो यूट्यूबर से तो मिला ही, बट बहुत सारे वहां पर एक्टर्स भी आए थे, जिसमें से एक थी श्रद्धा कपूर। अनफॉर्चुनेटली उनसे नहीं मिल पाया, ये चीज का थोड़ा दुख जरूर है। बट जो भी हो यार, taaza khabar season 2 आ गया है, अगर आपने देख लिया है तो अपना रिव्यू मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको कैसा लगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं techno gamerz के बारे में। तो क्या techno gamerz अपना एग्जैक्ट इनकम को रिवील कर दिए? यस गाइस, आप लोगों को तो पता ही होगा कि Techno Gamerz is one of the top YouTubers of India. Recently जब वो अपना एक पॉडकास्ट दिए थे एंड इनकम से रिलेटेड टॉपिक उठा था एंड इंटरव्यूअर उनसे पूछे थे कि कुछ कुछ आर्टिकल्स में लिखा हुआ है कि आपका नेटवर्थ 50 करोड़ है, तो इसको तो वो डिनाई कर दिए, बट थोड़ा सा क्लैरिफिकेशन जरूर दिए कि अप्रॉक्स उनका इनकम कितना है। वो बताए कि उनको 1000 व्यूज में अप्रॉक्सीमेटली 0.25 डॉलर्स मिलते हैं। अब लास्ट 30 डेज में उनको 126 मिलियन व्यूज आए हैं, तो आप लोग इसको कैलकुलेट कर सकते हो, कैलकुलेट करके मेरे को कमेंट्स में बता देना। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं elvish yadav के बारे में। तो elvish Yadav and singer Fazilpuria की ईडी केस से रिलेटेड एक बहुत ही बड़ा अपडेट आया है, जहां गाइस ईडी अपने तरफ से ऑफिशियली एक स्टेटमेंट में बताया है कि elvish एंड फैजलपुरिया का जो म्यूजिक वीडियो आया था जहां पर वो रेयर स्पीशीज ऑफ स्नेक्स को यूज किए थे, उस केस को लेकर ईडी ने 52.5 लाख के प्रॉपर्टीज को सीज किया है, जो कि कनेक्टेड थे टू फैजलपुरिया, elvish एंड एक company Sky Digital India Private Limited. And वही ईडी ने बताया कि उस म्यूजिक वीडियो से वो लोग रेवेन्यू जनरेट किए एंड इसलिए जो भी वो क्राइम लिंक्ड प्रॉपर्टीज थे उसको सीज कर लिया गया and further investigation is under progress. तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले BeerBiceps के बारे में। तो BeerBiceps अपने चैनल हैक से रिलेटेड अपडेट दिए, जहां guys if you don't know तो BeerBiceps के यूट्यूब चैनल्स हैक हो गए थे। स्टार्टिंग में तो वो थोड़े से जोक्स वगैरह पोस्ट कर रहे थे, बट इवेंचुअली वो एक सीरियस पोस्ट भी डाले थे कि हम लोग वर्क कर रहे हैं अभी on the next steps, but eventually उनका चैनल वापस आ गया एंड वो इससे रिलेटेड एक मैसेज देते हुए ये कहे।
Our channels have been restored thanks to the YouTube Global and YouTube India teams. Very grateful to them. Very grateful to you all. Thank you so much for supporting us through this very, very testing period. Uh, there was a moment where I thought I'll have to finally switch into being a full-time entrepreneur. No more YouTube. Thought I'll focus much more on Level Supermind, but God has other plans. I also want to just tell you guys that this is not a marketing or PR stunt. My work is my dharma. It's my faith. I would not mess around with the image of my work in such a way.
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले एक बांग्लादेशी फैन के वायरल स्टोरी के बारे में। तो guys currently if you don't know तो इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के बीच में एक टेस्ट सीरीज चल रहा है एंड करंटली ऑन गोइंग जो सेकंड टेस्ट मैच हो रहा है वो कानपुर में है। वेल, कल क्या हुआ कि अचानक से वहां से एक स्टोरी एंड रूमर फैलने लगा कि एक बांग्लादेशी फैन को वहां पर कुछ इंडियन फैंस पीट दिए क्योंकि वो कुछ स्लोगन्स रेस कर रहे थे and Indian cricketer Mohammad Siraj को भी अब्यूज कर रहे थे बाउंड्री लाइन पे। Now as I said ये एक रूमर था, कुछ भी कंफर्म नहीं था, बट कानपुर पुलिस की तरफ से ऑफिशियल स्टेटमेंट आया फिर कि ऐसा कुछ भी नहीं है, उनको नहीं पीटा गया था।
He just fell ill and फिर उनको हॉस्पिटल ले जाया गया था। वो बांग्लादेशी फैन खुद के तरफ से भी एक स्टेटमेंट दिए कि मेरा हेल्थ डिटोरिएट कर गया था एंड फिर पुलिस ही मेरे को हॉस्पिटल लेके गए for treatment, I am feeling better now. But यार चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक इंडियन हॉकी प्लेयर के हार्ट ब्रेकिंग रिवील के बारे में। तो गाइस एक इंडियन हॉकी प्लेयर बताया कि जब वो ओलंपिक से ब्रॉन्ज मेडल जीत कर आए थे तो एयरपोर्ट में लोग डॉली चाय वाले से जाकर सेल्फीज ले रहे थे एंड उनको एंड पूरे टीम को रिकॉग्नाइज कोई कर ही नहीं रहा था। यस गाइस, एक पॉडकास्ट के दौरान Indian hockey player Hardik Singh ये इंसिडेंट को रिकॉल करते हुए बोले कि मैं अपने खुद की आंखों से देखा था एट the airport जब हरमनप्रीत सिंह जो कि कैप्टन है एंड और भी पांच छह टीममेट्स हम लोग खड़े हुए थे तो वहां पर लोग हम लोग के पास नहीं आ रहे थे, साइड में डॉली चाय वाले थे उससे जाकर सेल्फीज ले रहे थे लोग, कोई हमें रिकॉग्नाइज ही नहीं कर रहा था तो हम लोग एक दूसरे को देख रहे थे and we were feeling very awkward. तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं के आर के वर्सेस गुरु रंधावा के ह्यूज लफड़ा के बारे में। जहां गाइस ट्विटर में इन दोनों के बीच में काफी बड़ा लफड़ा स्टार्ट हो गया जब गुरु रंधावा अपने मूवी का पोस्टर रिवील करके बताया कि seven days to go fourth October को उनका मूवी आएगा शाहकोट। इस पर रिएक्ट करते हुए के आर के लिखे अबे क्या सिक्स डेज सेवन डेज करता रहता है, जाना हवा आने दे, तू एक्टर कम धोबी ज्यादा लगता है। जिस पर रिएक्ट करते हुए गुरु रंधावा फिर लिखे भाई आप मेरे से बड़े हो बट आपसे मैं बिल्कुल भी इंस्पायर्ड नहीं हूँ, पहले मूवी देखो फिर क्या पता दो भी पसंद आ जाए, आपका ट्वीट टू रुपीज का था। जिस पर के आर के लिखे अबे के आर के दुनिया का नंबर वन क्रिटिक है, के आर के को चैलेंज ना कर, you to rupees actor. जिस पर रिप्लाई देते हुए गुरु रंधावा फिर लिखे आपको मैं अभी भी बोल रहा हूँ भाई, लगता है किसी पंजाबी के साथ आपका सामना नहीं हुआ है, कौन टू रुपीज है सब जानते हैं। बट यार चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले जूनियर एनटीआर के देवरा मूवी के बारे में। तो guys finally Devara movie release हो गया है एंड चलिए इसके रिकॉर्ड ब्रेकिंग कलेक्शंस के बारे में बात कर लेते हैं। बट कलेक्शन से पहले इसका रिव्यूज देख लेते हैं। कुछ यूट्यूबर्स ने पोस्ट किया है जो कॉमिक वर्स ने कहा देवरा is something जो कि पंद्रह साल पहले इजीली वर्क कर जाता, today it just feels like ये ऑलरेडी कुछ देखा देखा हुआ है। After all that buildup I wished for something interesting but what came out was sadly mediocre. फिर बीएनएफ टीवी भी इनडायरेक्टली इससे रिलेटेड पोस्ट डाले, सर बाहुबली ही है लेकिन पानी में और पूरी पिक्चर भी पानी में। फिर मूवी क्रिटिक तरण आदर्श भी एक ट्वीट करते हुए इसको 3.5 स्टार्स दिए। तो भाई इसको तो काफी मिक्स्ड रिव्यूज आ रहे हैं बट कलेक्शन काफी बढ़िया स्टार्ट हुआ इसका। फर्स्ट डे में इसका वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन रहा approximately 140 crore which is the second biggest opener of this year. First of course कल्कि 2898 एडी था। एंड यार जूनियर एनटीआर अपना एक पर्सनल माइलस्टोन को भी सेट कर दिए हैं। उनके अब दो मूवीज 100 करोड़ प्लस ओपनर्स में आ गए। फर्स्ट था ट्रिपल आर एंड सेकंड अभी देवरा। बट यार चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले उस आदमी के बारे में जो कि क्लेम किए थे कि वो 96 लाख रुपीस हार गए थे ऑनलाइन गेमिंग के वजह से। जहां गाइस कुछ दिनों पहले मैंने इनसे रिलेटेड एक वायरल news आप लोगों को बताया था जहां पर वो क्लेम किए थे एक news चैनल में कि वो 96 लाख रुपीस को लूज कर दिए थे ऑनलाइन गेमिंग प्लेटफॉर्म्स पे, उनका पूरा लाइफ बर्बाद हो गया एंड उनके खुद के फैमिली भी उनसे बात नहीं कर रहे। वेल, उनसे रिलेटेड अब सोशल मीडिया में क्लेम्स आ रहे हैं कि उनका स्टोरी पूरा फेक था। एक एडवोकेट है प्रशांत उमराव, वो पोस्ट करके बोले कि एक जुलाई को ये हमें कानपुर में मिला था शाम चार बजे एंड वो आकर उनको बोला था कि सर मैं एसएससी की तैयारी कर रहा हूं, मेरे पास पैसे नहीं है, मेरे को कुछ खाने के लिए दे दो। इसके बाद वो उनको हंड्रेड रुपीज पकड़ाते हुए अपना फोन नंबर भी दे देते हैं कि कुछ अगर हेल्प चाहिए होगा तो बोल देना। बट then जब वो आसपास।
के लोगों से थोड़ा सा पूछताछ किए, पता किए उसके बारे में, तो पता चला कि वो बहुत सारे लोगों को ऐसे ही ठगा है। तो फिर वो news चैनल्स को भी कॉल आउट किए कि बिना वेरीफाई किए ऐसे स्टोरीज आपको पोस्ट नहीं करना चाहिए। जब वो बोल रहा था कि भाई वो जेईई पास किया है तो आप उसका स्कोर कार्ड तो मांग सकते थे। और फिर वो बोले कि अब वो यूट्यूबर्स के पॉडकास्ट में भी अपीयरेंस के लिए पैसे ले रहा है एंड उनको भी ठग रहा है। तो इस स्टोरी को शेयर करते हुए सम्राट भाई जोकर वाले इमोजीज डाले एंड मैक्सटन भी चैलेंज करते हुए लिखे, अगर इसने 96 लाख रुपीस का स्टेटमेंट दिखा दिया मैं इसको ढाई लाख रुपए दूंगा विदाउट आस्किंग क्वेश्चंस। सो यहाँ तो चलिए आप कुछ इंटरनेशनल स्टोरीज के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले मिस्टर बीस्ट के बारे में। तो क्या मिस्टर बीस्ट के प्रोडक्शन कंपनी को ब्लैकलिस्ट करा जा सकता है? वेल गाइस, उनका जो अमेज़न के साथ बीस्ट गेम्स का शूटिंग चल रहा था उसके अराउंड बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी चल रहा है। मैंने आप लोगों को बताया हुआ भी है कि वहां की शूटिंग कंडीशंस काफी ज्यादा खराब है, बहुत ही अनप्रोफेशनल है, एक लॉसूट भी फाइल हो चुका है। बट लास वेगस के प्रोडक्शन स्टाफ भी यही चीज बोले कि बहुत ही अनप्रोफेशनल प्रोडक्शन है मिस्टर बीस्ट का एंड he thinks कि उनको तो ब्लैकलिस्ट कर देना चाहिए। उन्होंने कहा कि मिस्टर बीस्ट के स्टाफ को कुछ पता ही नहीं है कि चल क्या रहा है, there was no communication and सब कुछ इधर उधर चल रहा है। बट यार चलिए अब फाइनल स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं speed के बारे में। तो speed टेलर स्विफ्ट को क्रॉस कर लिए। Yes guys, Speed officially Taylor Swift को टिकटॉक फॉलोअर्स में क्रॉस कर लिए हैं। उनके 33 मिलियन फॉलोअर्स हो चुके हैं एंड टेलर स्विफ्ट के 32.8 मिलियन है। But not only this, recently उनका जो अभी एशियन टूर हुआ था वहां पर वो क्या क्रेजी नंबर्स क्लॉक इन किए हैं। पीक कॉन्करेंट व्यूअरशिप तो उनका एक स्ट्रीम में गया था 1.04 मिलियन, एवरेज लाइव व्यूज था 225 के, सब्सक्राइबर्स वो गेन किए 3.4 million and across all social media platforms उनको व्यूज मिले 6.5 बिलियन। क्रेजी स्टफ यार। बट चलो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। news सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। तो ऐसे सपोर्ट करते रहना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.